तो भैया दस दिन के हिसाब से मैं कुछ ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं आज की वीडियो में जिससे कि आप अच्छे तरीके से पास हो जाओगे। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं अनुज कुमार सिंह Shiksha Dham से आपका बहुत स्वागत करता हूं, बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कॉस्ट अकाउंटिंग का एग्जाम, यानी मैं आज की क्लास के अंदर, आज की वीडियो में जो आपसे डिस्कस कर रहा हूं या फिर मैं बताऊंगा वो है सेमेस्टर चार वाले। तो दो वाले अगर कोई बच्चा हो, कोई और हो, तो देखो टाइम वेस्ट ना करें, एग्जाम आ रहा है, पढ़िए, मैं आपके लिए भी अलग से लेके आऊंगा। और ये सिर्फ एनईपी वाले बच्चों के लिए है, और सर प्रोग्राम वाले हो चाहे ऑनर्स वाले, दोनों के लिए है। और बेसिकली अभी तो SOL का एग्जाम आने वाले हैं तो SOL के लिए कहेंगे। सर आप सभी स्टूडेंट को अगर मैं बताऊं तो आपके पास ज़्यादा समय नहीं बचा है, ज़्यादा समय नहीं मतलब टेन डेज हैं, अप्रॉक्स टेन डेज मान लो, दस दिन है। तो अब प्रॉब्लम ये आता है कि सर दस दिन में हम कैसे पढ़ें। अभी भी बहुत सारे बच्चे आते हैं और वो कहते हैं सर दस दिन में हाउ टू स्टडी, हमें पास होना है। तो भाई एक गलती तो कर चुके हो ऑलरेडी, कौन सी गलती कर चुके हो कि एक महीने का आपको गैप मिला उसमें भी नहीं पढ़ा। तो ह्यूमन का नेचर ही ऐसा है कि भैया हम पढ़ते नहीं हैं, मतलब जो काम पास में आ जाता है तो उसके हिसाब से फिर हम दौड़ के करना की कोशिश करते हैं। ट्रेन अगर पकड़नी हो तो ट्रेन पे टाइम से पहले नहीं पहुंचते, कई बार ट्रेन जब चलने लग जाती है तो भाग के फिर परेशान होकर बच गए यार, तो वो कहानी है। तो एक महीने का टाइम अगर आपने यूटिलाइज किया है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बहुत अच्छे चल रहे हो। अगर आपने यूटिलाइज नहीं किया एक महीने का टाइम तो भैया दस दिन के हिसाब से मैं कुछ ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं आज की वीडियो में जिससे कि आप अच्छे तरीके से पास हो जाओगे। तो सबसे पहले इसके अंदर मैं आपको यूनिट वाइज लेके चलता हूं सर। यूनिट वाइज अगर बात करूं तो सबसे पहला आपका यूनिट नंबर वन है। थ्योरी की वीडियो पूरी डाली हुई आप जरूर देखिएगा, उसी में से पूरा पेपर आएगा। इसमें सबसे पहले है एक थ्योरी, और थ्योरी के बाद दूसरे नंबर पे है आपका कॉस्ट शीट। जब आप इस यूनिट को कर लेंगे तो आप पूरा कैपेबल हो जाएंगे अठारह नंबर को स्कोर करने के लिए। लगभग आपके इस यूनिट से अठारह नंबर आ जाएंगे, जो कि हर बच्चे को आना चाहिए। कॉस्ट शीट तो मस्ट है, करना ही करना है। दूसरे यूनिट पे आ जाते हैं सर, यूनिट नंबर टू। यहां पे दैट इज आपके दो चैप्टर बनते हैं। नंबर एक मटेरियल, जो जरूर करना है और इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बताए मैंने। नंबर दो आपको लेबर। इन दोनों में ऑप्शन के चांसेस बनते हैं। तो मैं देखो, एक बच्चे जो स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं भैया दोनों चैप्टर करना, वो तो ऑप्शन ऑप्शन के चक्कर में मत पढ़ो। मैं उन बच्चों को थोड़ी हेल्प करना की कोशिश कर रहा हूं जिन बच्चों ने, जिस स्टूडेंट ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा, तो वो सिर्फ ये मटेरियल वाला चैप्टर करें, ठीक है। ये मटेरियल वाला आराम से दो दिन में खत्म हो जाएगा। सारी वीडियो यूट्यूब पे अवेलेबल है, अगर आपको यूट्यूब पे ढूंढने में प्रॉब्लम है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स के अंदर भी मैंने बताया भैया दो कोर्सेज है, एक इंटरनेशनल बिजनेस है, एक कॉस्ट अकाउंट है। दोनों के दोनों कोर्सेज आपको मिल जाएंगे फोर नाइन नाइन में।
पाँच सौ रुपये में दोनों कोर्स मिल जाएंगे, दोनों पेपर की आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो। सारे वीडियो सिस्टमेटिक है, वीडियो पे स्टार लगे हुए हैं, कितने वीडियो करने हैं। यूट्यूब पे आपके हो सकते हैं कि बीस वीडियो मिले, लेकिन एप्लीकेशन में कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो बताए हुए हैं कि ये ये कर लो भाई, अच्छे नंबर आ जाएंगे, ठीक है। इसके बाद जो यूनिट नंबर है थ्री मत करना अभी, यूनिट नंबर आप आ जाओ सीधा सीधा फोर पे आ जाओ सर। यूनिट नंबर फोर में क्या है सर, कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, और इसके और में आएगा प्रोसेस अकाउंट। तो मैं देखो, अगर कोई बच्चा थोड़ा सा अकाउंट्स उसका कमजोर है तो मैं कहूंगा भैया आप कॉन्ट्रैक्ट कर लो, ये आसान है, और जिसका बोलता है कि भैया ठीक ठाक है तो वो प्रोसेस कर लो, ठीक है। इन दोनों में से एक चैप्टर कर लो, लेकिन मैं हर बार बोलूंगा जिसने दोनों कर रखा है तो मत सोचना कि कॉन्ट्रैक्ट ये है, कई बार थोड़ा पेपर उलट फेर हो गया तो दिक्कत हो जाती है, तो मैं उसके हिसाब से लेके चल रहा हूँ भैया ये जो पेपर बनेगा आपका ये अठारह, तो देख रहे हैं आप अठारह नंबर, अठारह नंबर, अठारह, तो अगर ये तीन चैप्टर भी कर गए तो आप तो पास हो गए, कोई रोक ही नहीं सकता आपको दुनिया में, पास हो चुके हो आप। और इस तीन चैप्टर को करने में इतना टाइम नहीं लगेगा, दस दिन के अंदर इनफ, अभी मैं टाइम भी लिख दूंगा। इसके बाद आपने करना है यूनिट नंबर <coughs> फाइव, नहीं यूनिट नंबर फोर कर लीजिए पहले, इसके बाद यूनिट नंबर फोर करना है, ठीक है। यूनिट करने का भी इसके अंदर क्या है, नंबर वन सबसे पहले मशीन आवर रेट करिए, मशीन आवर टाइम बचे तो। नंबर दो आप फिर ओवरहेड करिए, डिस्ट्रीब्यूशन। ये थोड़ा सा लेंदी होता है, तो मैं इसमें से आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कौन से चैप्टर को करके जाइए, सिर्फ मशीन आवर रेट को करके जाइए। जो डिस्ट्रीब्यूशन वाला पार्ट है वो भूल जाते हैं, उसके अंदर हमें याद रखना होता है कि क्या पार्ट कैसे डिस्ट्रीब्यूशन करना है। तो आप मशीन आवर रेट कर करके जाइए, बड़ी सिंपल सी चीजें हैं, बस इसमें पावर वाले पॉइंट में फंसते हैं हम। यूनिट नंबर पांच मैं यहां लिख देता हूं, यूनिट नंबर पांच, इसमें से दो ही चैप्टर है, एक सी आर एस है और दूसरा हमारा आ जाता है सर कौन सा, एक और चैप्टर है सर्विस कॉस्ट। ये यूनिट हो गया। इसमें से कौन सा करना है सर, ये दोनों कर लीजिए आप, ये दोनों ही अलग अलग आ जाते हैं क्वेश्चन, ठीक है ना। या दोनों में से आपको आसान कौन सा लगेगा, अगर आपने मशीन आवर रेट कर लिया है तो आसान आपको लगेगा सर्विस कॉस्ट, अगर आपने सॉरी सर्विस कॉस्ट, अगर आपने कॉस्ट शीट कर लिया है तो ये आसान लगेगा। अब सर आपने तो सारा ही बता दिया, छोड़ा ही क्या, मैं तो सोच रहा था कि आज की वीडियो में कुछ ऐसी बातें पता चलेगी कि मैं वो उन चैप्टर को करूंगा। अब मैं वो चैप्टर बता रहा हूं टाइम के साथ जो कि आपने करने हैं। सर कौन कौन सा चैप्टर, इसके अंदर आप ज्यादा से ज्यादा हार्डली आप एक दिन लगाइए, क्योंकि अब तो देखो पढ़ने का टाइम, एक दिन इनफ है। इसके अंदर भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अपने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया, आप डाउनलोड करके और उसको देख सकते हैं और उसके सॉल्यूशन भी मिल जाएंगे आपको।
इसके बाद ये वाला चैप्टर लगाइए, इसमें मैं कहूँगा आप तीन दिन लगा दीजिए, बेशक कोई दिक्कत नहीं है, तीन और एक चार दिन हो गए, आपके बहुत अच्छे निकल जाएंगे। इसके बाद कॉन्ट्रैक्ट में आप दो दिन लगाइए, तो तीन और एक चार और दो छः दिन हो गए। अगर आप प्रोसेस कर रहे हो तो प्रोसेस में ज़्यादा टाइम लगेगा फिलहाल, तो मैं अगर इन दोनों चैप्टर में चॉइस हो तो मैं कॉन्ट्रैक्ट कर लूंगा और प्रोसेस को थोड़ा सा होल्ड कर दूंगा। इसके बाद मैं करूंगा मशीन आवर, इसके अंदर मुझे लग जाएंगे लगभग लगभग दो दिन, मशीन आवर में दो दिन। तो अगर मैं इन चैप्टर को करता हूं तो मेरे काफी सारे पार्ट्स कवर हो रहे हैं पेपर के अंदर, मैंने प्रोसेस को अभी छोड़ दिया है, तो एक दिन और तीन दिन, बहुत ज्यादा टाइम लिया, आप दो दिन में भी कर सकते हो, तीन और एक चार दिन और दो छह दिन और छह और दो आठ दिन, आठ दिन हो गए। और आठ दिन के बाद आपने मशीन आवर कर लिया, दो दिन आप इसमें ले लो सर्विस कॉस्ट में, आठ और दो दस दिन, हालांकि ज्यादा टाइम नहीं मिला, लेकिन अगर आपकी स्पीड बड़ी अच्छी है, बहुत अच्छे से मेहनत कर रहे हो, तो फिर प्रोसेस और ये भी आपको कर लेना है। तो ये मैंने टोटल बता दिया कि किस हिसाब से आपको पढ़ना है। अब यहाँ पे वो स्टूडेंट हैं जो कि स्टार्टिंग से सारे चैप्टर करके बैठे हैं और पेपर देने ही वाले थे, लेकिन उनको पता चला यार डेट शीट बढ़ गया, तैयारी इतनी अच्छी थी, तो वो स्टूडेंट ऑप्शन के चक्कर में ना पड़े, वो सभी को अच्छे से करके जाएं। थ्योरी जितने मैंने मार्क करवाए हुए हैं, थ्योरी जितने मैंने वीडियो में बताए हुए हैं, उनसे बाहर एक थ्योरी नहीं आएगा। यहाँ पे बच्चों का एक क्वेश्चन होता है कि सर कुछ चैप्टर तो आपने छोड़ दिया, जैसे सिंगल आउटपुट छोड़ दिया, जैसे कि जॉब बैच कॉस्टिंग छोड़ दिया, जैसे जॉइंट प्रोडक्ट बाय प्रोडक्ट छोड़ दिया, जैसे आपने इसके अंदर इंटीग्रल नॉन इंटीग्रल कॉस्टिंग छोड़ दिया, तो इनके आने के चांसेस कम है। लेकिन जो बच्चे शुरू से पढ़ रहे हैं उन्होंने तो कर ही लिया होगा, क्योंकि एप्लीकेशन पे तो सारी वीडियो डल गई होगी। जो बच्चे 10 दिन में इन शॉर्ट पास होना चाहते हैं, मैं उनके लिए ये प्लान लेके आया हूं। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा, और अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिलती है तो अगेन लास्ट में देखो, अब बोलना नहीं चाहिए लेकिन बोलना पड़ता है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले किस तरीके से आपका अगला सेमेस्टर में क्या सब्जेक्ट्स होगा, कैसे पढ़ना है, वो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। नहीं तो बच्चा बाद में परेशान होता है, तो वो ठीक नहीं है। एटलीस्ट तीन साल तो जुड़ के रहो, तीन साल के बाद आप अनसब्सक्राइब कर देते हो उसकी अलग बात है, लेकिन आप इस पे चलते हैं, ठीक है। तो होपफुली समझ में आया होगा। Thank you so much, मिलते हैं हम।